जिन्दगी में अगर किसी से धोका मिले तो उदास मत हुआ करो बल्कि सुक्र मनाओ कि किसी गलत इंसान से पीछा छूटा माना की औरों के मुकाबले कुछ ज्यादा नहीं पाया मैंने खुद गिरता समलता रहा किसी को गिराया नहीं मैंने आपको जो अच्छा लगे वही करो त्योंकि ये जिन्दगी आपकी है किसी के पापकी नहीं किसी पे भरोसा करना हमारी गलती थी लेकिन भरोसे को तोरना उनकी गलती थी किसी में कोई कमी दिखाई दे तो उसे समझाओ और अगर हर किसी में कमी दिखाई दे खुद को समझाओ जिंदगी में हर जगह पैसा काम नहीं आता नहीं इनसानों की तो कहीं दुआओं की भी जरूरत परती है पुद को ऐसा बना लीजिये कि आपको आने वाले को नाज हो और खोने वालों को अफसोस हो किसी पर भी कभी बहुत ज्यादा निर्भर ना रहे को कि अंधेरे में छाई भी साथ छोड़ देती है वक्त बीट जाने के बाद एहसास होता है जो लम्हा बीट गया वो सबसे हसीन था एक बार आप सच बोल कर तो देखिए आपको पता चल जाएगा कि लोग आपसे कितना लगाव ड़कते हैं डूट लेते हैं अपने ही वरना गैरों को कहां पता दिल की दिवार कहां से कमजोड है जीब दस्तूर है जमाने का अच्छी यादे पैन ड्राइब में और बुड़ी यादे दिल में रखते हैं जीत और हार आपकी सोच पर निर्वर करती हैं मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी जिन्दगी की कढ़िनाईयों से भाग जाना आसान होता है जिन्दगी में हर पहलू इब्दिहान होता है डरने वालों को नहीं मिलता कुछ जिन्दगी में लरने वालों के कदमों में जहान होता है यही जजबा रहा तो मुश्किलों का हल भी निकलेगा चमी बंजर हुई तो क्या वही से जल भी निकलेगा ना हो मायूस ना घबड़ा अंधेरों से मेरे साथी नहीं रातों के दावन से सुनेरा कल भी निकलेगा जीवन की सबसे बड़ी खुशी उस काम को करने में है जिसे लोग कहते हैं तुम नहीं कर सकते पुद को इतना कमजोर मत होने दो कि तुम्हें किसी के एहसान की ज़वत हो दर्द, गम, डर जो भी है बस तेरे अंदर है पुद के बनाए पिंजरे से निकल कर देख तु भी एक सिकंदर है जिन्दगी में आप कितनी बार हारे ये कोई मायने नहीं रखता कोई कि आप जीतने के लिए पैदा हुए हैं गुंदे भाले ही छोटी हो लेकिन उनका लगातार बरसना बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है वैसे ही हमारे छोटे छोटे प्रयास भी जिन्दगी में बड़ा पड़िवर्तन ला सकता है मैं वो खेल नहीं खेलता जिसमें जीतना फिक्स हो कि जीतने का मजा तब है जब हारने का रिश्क हो जीवन में गिरना भी अच्छा है वकात का पता चलता है बढ़ते हैं जब हाथ उठाने को अपनों का पता चलता है जब लोग आप से खपा होने लग जाए आप समझ लेना कि आप सही राह पर हो उस जगह पे हमेशा खामोस रहना जहां दो कौड़ी के लोग अपनी हैसियत के गुन गाते है यदि किसी काम को करने में डर लगे तो याद रखना यह संकेत है यह आपका काम वाकई में बहादूरी भड़ा है बोद के समय थोरा रुक जाए और गलती के समय तोरा जुक जाए तो दुनिया की सब समस्याय हल हो जाएंगी जब तक सिक्षा का मकसद नौकड़ी पाना होगा अब तक समाज में नौकड़ी पैदा होंगे मालिक नहीं लाखो ठोकड़ों के बाद भी समभलता रहूंगा गिर कर फिर से उठोंगा और चलता रहूंगा